Okay, good evening guys. आवाज़ जा रही है सब लोगों को मेरी? एक बार आप लोग कंफर्म करो,
Yes yes.
सब लोगों को आवाज़ आ रही है ना?
जी जी।
Yes yes.
ओके, मैं अपना स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, साथ ही साथ एक बार आप लोग कंफर्म करना कि ये स्क्रीन शेयर हो रहा है या नहीं हो रहा।
यस।
स्क्रीन शेयर हो रहा है सब लोगों को?
जी सर, हो रहा है। जी सर।
Yes sir.
ओके ठीक है, अभी मैं आप लोगों को म्यूट कर रहा हूँ ताकि बैकग्राउंड से कोई भी डिस्टर्बेंस वगैरह ना हो। और आज का जो हमारा सेशन है उसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि अभी जो ये हमारा सेशन स्टार्ट हुआ है काफ़ी टाइम के बाद स्टार्ट हुआ है, काफ़ी टाइम से स्टॉप था, तो मैं अभी कुछ दूसरे काम में बिजी था, इस वजह से मैं कोई भी क्लासेस नहीं ले पा रहा था। आज से जो हमारा stock market का क्रैश कोर्स Batch 12 चल रहा था उसको हम लोग रिकंटिन्यू करने वाले। इसमें बहुत सारे हम लोगों ने टॉपिक्स को ऑलरेडी क्लियर कर लिया है, लेकिन इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट ऐसे टॉपिक्स हैं जो अभी बचे हुए हैं, जिसको अभी हम लोगों को क्लियर करना है। वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अभी तक मैंने इस क्रैश कोर्स में क्या-क्या चीज़ें समझा दिया है और क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें अभी समझाना है इस क्रैश कोर्स में बचा हुआ है। उसको क्लियर करने के बाद आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा उसको हम लोग समझेंगे। और हो सकता है कि आज के इस सेशन में बहुत सारे लोग फर्स्ट बार ज्वाइन किए होंगे, हो सकता है जो पहले से इसको कंटिन्यू कर रहे हैं। तो जो भी लोग फर्स्ट बार इस सेशन को ज्वाइन किए उनको मैं बताना चाहूँगा कि ये जो हमारा क्रैश कोर्स है ये हर बार कंटिन्यूसली चलता रहता है बैच बाय बैच। अभी ये Batch 12 चल रहा है, ओके, जिसका अप्रॉक्स समझो तो 75% कोर्स ऑलरेडी कंप्लीटेड है, बट 25% जो बचा हुआ है उसको भी हम लोग 4-5 दिनों के अंदर में कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद फिर हमारा एक न्यू बैच स्टार्ट होगा stock market crash course batch 13 के नाम से, जहां मैं अगेन ये सारे टॉपिक्स को वापस से बेसिक से लेकर एडवांस तक आप लोगों को समझाऊंगा, ऐसे ही डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस में। ओके, तो इसमें हम लोगों ने अभी तक क्या-क्या चीज़ें सीख लिया था और क्या-क्या चीज़ें अभी सीखना बचा है वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहले हम लोगों ने सीखा था past price versus future price, कि exactly past price versus future price क्या होता है, उसको किस तरीके से हम यूज़ करते हैं, ट्रेंड क्या होता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है, सप्लाई एंड डिमांड क्या होता है, कैंडल स्टिक्स के false breakout breakdown, advance candlesticks उसके टाइप्स, chart pattern उसके टाइप्स, ठीक है, swing trading, intraday trading, option trading, trading psychology, ये सारे टॉपिक को मैंने ऑलरेडी क्लियर कर दिया था पास्ट में। अगर आपने ये सब लेक्चर्स नहीं देखा, सारे लेक्चर्स का रिकॉर्डेड सेशन यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है, वहां पर जाकर आप देख सकते हो। ओके, उसके बाद हमारा क्या था, फिबोनाची ट्रेडिंग और हार्मोनिक ट्रेडिंग बचा हुआ था। तो फिबोनाची ट्रेडिंग एग्जैक्टली क्या होता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, उसको किस तरीके से यूज़ करते हैं वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो अभी मैं आप लोगों को बस फिबोनाची ट्रेडिंग और हार्मोनिक ट्रेडिंग के बारे में बताऊंगा, but Fibonacci retracement, Fibonacci trading exactly क्या होता है आप लोगों ने भूल गया होगा, तो मैं वापस से आप लोगों को इसका रिविजन करवा दूंगा और उसके बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको कंप्लीट करके न्यू बैच स्टार्ट करेंगे।
ठीक है, तो आई होप आप भी आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। जो फर्स्ट टाइम आए होंगे उनको भी लिए भी अच्छा रहेगा, अगर उन लोगों को बेसिक चीज़ें पहले से पता है तो वो डायरेक्टली ये जो हमारा एडवांस लेवल का है fibonacci retracement का कॉन्सेप्ट वो सीख सकते हैं। लेकिन अगर आपको वापस से सारी चीज़ें नहीं, हमको बेसिक से सीखना है तो आपको फिर वेट करना पड़ेगा न्यू बैच का। जैसे कि वो अभी हम लोगों का नेक्स्ट मंथ फिर अगेन स्टार्ट हो जाएगा, तो मैं आप लोगों को वहाँ पे न्यू बैच अगेन वापस से बेसिक से लेकर एडवांस तक बता दूंगा। ठीक है, तो एक बार आप लोग मुझे कंफर्म करो कि जो भी चीज़ें मैंने अभी आपको बताई है सब लोगों को क्लियर है, येस और no? Just tell me yes और no.
Yes, yes, yes.
Okay great, सब लोगों को क्लियर है। तो अब मैं जल्दी से क्या करता हूँ, जो हमारा fibonacci retracement का कॉन्सेप्ट है उसको हम लोग सीखते हैं। तो अभी आप लोगों ने इसका नाम भी मे भी हो सकता है पहली बार सुना होगा जो फर्स्ट टाइम होंगे, लेकिन अगर जो पहले से इसको फॉलो कर रहे हैं उनको पता होगा। Fibonacci retracement is a method of technical analysis for determining support and resistance level. It means कि Fibonacci retracement एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा टूल है जिसको यूज करके हम क्या करते हैं, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल को फाइंड करते हैं मार्केट में। बहुत सारे तरीके होते हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस निकालने का। अब कोई इंडिकेटर यूज़ करता है, कोई साइकोलॉजी लेवल को फॉलो करता है, कोई चार्ट पैटर्न्स को देखकर सपोर्ट रेजिस्टेंस निकालता है। हम लोग यहाँ पे उसको भी देखकर सपोर्ट रेजिस्टेंस निकालते हैं और साथ ही साथ हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, fibonacci retracement को टूल को यूज़ करते हैं और वहाँ पे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फाइंड करते हैं। अब इसकी एक्यूरेसी थोड़ी बेटर होती है, क्यों? क्योंकि उसमें कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं, जैसे कि 23 होते हैं, 38 होते हैं, 50, 61, 78, ये सारे के सारे जो लेवल्स होते हैं ना एज अ सपोर्ट और एज अ रेजिस्टेंस मार्केट में वर्क करते हैं। अब जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे फिबोनाची नंबर्स, ये क्या है, 38 क्या है, 50, 60, 78, 88, 1.13, 1.27, 1.414, 1.61, ये सारे लेवल्स लाइव मार्केट में एज अ सपोर्ट और एज अ रेजिस्टेंस वर्क करते हैं और ये सारे नंबर्स फिबोनाची की रेशियोज है, फिबोनाची के नंबर्स हैं। अब इसका क्या यूज़ होता है मार्केट में, उसको मैं क्या करता हूँ डायरेक्टली अभी आप लोगों को बैंक निफ्टी के चार्ट पे समझाता हूँ। वैसे ये चीज़ें आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, जरूरी नहीं कि आपको सिर्फ बैंक निफ्टी पे ही यूज़ करना है, बट आप यहाँ पे कॉन्सेप्ट सीखना है कि एग्जैक्टली fibonacci retracement का मतलब क्या होता है। हम लोगों को अच्छे से पता है कि मार्केट में क्या होता है, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है जिसको मार्केट फॉलो करता है। मार्केट कभी भी लगातार ऊपर की तरफ नहीं जाएगा या कभी भी मार्केट लगातार नीचे की तरफ नहीं आएगा। मार्केट में क्या होता है, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है और वो स्ट्रक्चर क्या होगा कि मार्केट अगर मान लो ऊपर की तरफ गया तो वापस मार्केट थोड़ा सा नीचे की तरफ गिरेगा। अब जहां तक मार्केट गिरा, अब हमें पता करना है कि अगर ये रिट्रेसमेंट आ रहा है, ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है, तो वो कितना आ सकता है और कितना आने के बाद वापस हमारे को ऊपर की डायरेक्शन में या उसी जो हमारा रियल ट्रेंड है उसमें मार्केट जाएगा। अभी मान लो कि मार्केट क्या हो रहा है, ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, अब यहाँ से क्या हो रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे इंपल्स। और हर एक इंपल्स का क्या होता है, एक रिट्रेसमेंट होता है, जो कि मैंने आपको पास्ट के लेक्चर में भी सिखाया था। तो हर एक एक इंपल्स का क्या होता है, रिट्रेसमेंट होता है। तो अगर ये हमारा एक इंपल्स है तो इसका रिट्रेसमेंट हमेशा इसके अपोजिट साइड में होगा। तो ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है तो ये हमारा इंपल्स हुआ। अब इसका रिट्रेसमेंट क्या होगा, ऊपर की तरफ जाएगा। तो अब ये जो ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट जा रहा है ये एग्जैक्टली कितना होगा, ये हमारे को fibonacci retracement का टूल बताता है। तो ये हमारा टूल बताता है कि ये मैक्सिमम जो होता है ना, कुछ इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स आते हैं, 50 से लेकर 60 का जो लेवल होता है इंपॉर्टेंट लेवल होता है, जहाँ पर मार्केट जाता है और उसको टच करने के बाद वापस अपने डायरेक्शन में रिवर्स करता है। अब उसको हम किस तरीके से चार्ट पे लगाएंगे वो आप यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान से समझो। अभी मान लेते हैं कि मार्केट में क्या हुआ, ये एक इम्पल्स आया, ठीक है, मार्केट में क्या हुआ, ये एक इम्पल्स आया, करेक्ट। अब अगर ऊपर से नीचे की तरफ रिट्रेसमेंट आता है तो अब इम्पल्स बोलूं या इसका मैं नाम दे दूं, अगर मैं इसको नाम भी दे दूं, ऊपर से बोलूं कि ये हमारा क्या है, एक्स ए है, तो अगर यहाँ पे मैं इम्पल्स बोलूं तो आप बोलोगे एक्स ए की बात हो रही है, अगर मैं एक्स ए बोलूं तो आप बोलोगे कि इम्पल्स लेग की बात हो रही है। तो यहाँ बस आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि इम्पल्स क्या है और रिट्रेसमेंट क्या है। तो X A is our impulse, okay. अब एक्स ए जब हमारा इंपल्स हो गया तो उसके बाद जो मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है ए बी, वो हमारा रिट्रेसमेंट होगा, और वो जो ए बी रिट्रेसमेंट होगा वो किस इंपल्स का होगा, वो इंपल्स होगा एक्स ए। तो अब हमें ये पता करना है कि अगर ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ गिर रहा है तो ये एग्जैक्टली कितना गिर सकता है और कितना गिरने के बाद वापस मार्केट का ट्रेंड अप हो जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे fibonacci retracement का टूल यूज करते हैं। अब यहाँ पे देखोगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा फिब रिट्रेसमेंट, ठीक है। जब आप चार्ट देखोगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा फिब रिट्रेसमेंट। ये एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का लेवल फाइंड करके देता है। तो इसको लगाने का क्या तरीका होता है कि हमने क्या सीखा था कि जो भी हमारा लो पॉइंट है हम उसको मार्क कर लेंगे। हमने क्या किया, इस लो पॉइंट को मार्क किया और जो भी हमारा हाई पॉइंट है हम उसको मार्क कर लेंगे। तो हमने क्या किया, लो एंड हाई पॉइंट को मार्क कर दिया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि जो भी हमारा लो पॉइंट है वहाँ से हमें इसको ड्रैग करके ऊपर की तरफ ले जाना है। अब यहाँ पे आप देखोगे तो आपको 23, 38, ठीक है, 78 के लेवल नहीं दिख रहे, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहे थे 50, 61, 78, 88, 1.23, 27, 414, ये सारे लेवल्स आपको यहाँ पे नहीं दिख रहे हैं। क्यों नहीं दिख रहे? क्योंकि उसको मैंने ऑफ किया है। तो अगर इसको मैं एक बार बाई डिफॉल्ट करूँ तो आपको यहाँ पे समझ में आएगा। देखो अब मैं क्या करता हूँ, इसको बाई डिफॉल्ट करता हूँ और ओके करता हूँ तो आपको कुछ इस तरीके का ये लेवल्स दिखेगा। अभी समझना, अगर ऊपर से मार्केट नीचे की तरफ गिर रहा है तो ये जो 38 का लेवल है एज ए सपोर्ट काम कर सकता है, यहाँ से मार्केट वापस ऊपर की तरफ जाएगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी बनती है। अगर उसको नहीं तो मार्केट 50% के लेवल को टच करेगा, यहाँ से ऊपर जाएगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी बनती है। यानी तो अगर मार्केट वापस से नीचे आता तो यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा। तो इसके, क्योंकि ये सारे के सारे लेवल्स क्या है, as a support as a resistance market में वर्क कर रहे हैं। बट हमें यहाँ पे ये समझना पड़ेगा कि क्या एग्जैक्टली हम इस लेवल्स पे ट्रेड करेंगे या हम इस लेवल्स पे ट्रेड करेंगे। हमें पता करना है कि हमें ट्रेड करना है तो आखिर किस लेवल पे करना है भाई। अब यहाँ पे सारे लेवल्स पे हम थोड़ी एंट्री करेंगे। यहाँ पे हमारा क्वेश्चन होता है कि हम सारे लेवल्स पे एंट्री नहीं करेंगे। इसमें दो ही एक ऐसे, ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं जिस पे हमको ट्रेड में एंट्री करना है। वो होता है 0.5 से लेकर 0.618 का लेवल, क्योंकि ये एक जो जोन क्रिएट करता है ना, ये जो आप जोन देख रहे हो ना 50 से लेकर 60 के बीच का जो जोन है, इसको हम लोग बोलते हैं गोल्डन जोन। ये आप याद रखना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, गोल्डन जोन बोलते हैं। मैं मैक्सिमम टाइम ये वर्ड को यूज़ करता हूँ, जब कभी मैं ग्रुप में चार्ट वगैरह भेजूंगा तो मैं बोलता हूँ ना कि मार्केट गोल्डन जोन से रिवर्स किया, तो वही इसी गोल्डन जोन की मैं बात करता हूँ कि मार्केट में एक इंपल्स है या रिट्रेसमेंट गोल्डन जोन के अंदर टच किया, फिर यहाँ से मार्केट रिवर्स हुआ। तो ये कौन सा लेवल है, ये 50 से लेकर 61% का लेवल होता है, जो कि एक गोल्डन जोन का काम करता है, ठीक है।
अब देखो, अब क्या हुआ कि मार्केट में एक इम्पल्स आया जिसको हम एक्स से बोलेंगे, ये हमारा क्या है, रिट्रेसमेंट है। तो ये जो मैक्सिमम है ये मैक्सिमम इस जोन तक आ सकता है, मैक्सिमम जो है इस जोन तक आ सकते हैं और इस जोन के अंदर एंटर करने के बाद यहाँ से मार्केट रिवर्स कर जाएगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे कॉल को खरीद सकते हैं यानी तो फिर सिंपल सा पुट को बेच सकते हैं। तो अभी इसका एग्जांपल्स मैं आप लोगों को चार्ट पे भी दिखाऊंगा ताकि आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो जाए। बट यहाँ पे आप लोग बस ये समझना है कि यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ वो सिर्फ और सिर्फ 50 से लेकर 60 के बीच के जोन के जो लेवल है उसकी बात कर रहा हूँ। वैसे इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं फिबोनाची में जो एज अ सपोर्ट और एज अ रेजिस्टेंस वर्क करते हैं। बट यहाँ पे मैं आप लोगों को बस एक ही चीज़ बता रहा हूँ कि यहाँ पे हमारा जो इंपॉर्टेंट है वो फिफ्टी से लेकर सिक्सटी के बीच का जो लेवल होता है वो एक स्ट्रॉन्ग लेवल होता है जो कि एज अ सपोर्ट और एज अ रेजिस्टेंस मार्केट में वर्क करता है। आई होप अभी आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से क्लियर हुआ होगा। एक बार आप लोग कंफर्म करो, ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग हुआ कि एग्जैक्टली fibonacci retracement है क्या चीज़, सब लोगों को एक बार कंफर्म करो please।
Yes sir, yes sir.
Yes sir.
Okay
Okay sir.
ठीक है, वेरी गुड। तो अब अगर आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गया कि एग्जैक्टली fibonacci retracement क्या है, तो आप लोगों को पता चल गया कि fibonacci retracement एक मेथड है जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के लेवल को फाइंड करने में मदद करता है। अगर मार्केट में कोई एक इंपल्स आया तो उसका जो रिट्रेसमेंट होगा वो मैक्सिमम 0.5 से लेकर 0.618 तक हो सकता है। उसके बाद वापस मार्केट अपने डायरेक्शन में मूव करेगा। अब मान लो यहाँ से मार्केट का अपर ट्रेंड जो है ना निगेटिव है, ठीक है, ऊपर से मार्केट क्या हो रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, करेक्ट। अब हमारा क्वेश्चन बनता है कि अब अगर यहाँ से मार्केट रिट्रेसमेंट लेना स्टार्ट किया तो ये मैक्सिमम कहाँ तक रिट्रेस ले सकता है और कहाँ तक रिट्रेस लेने के बाद वापस मार्केट नीचे की तरफ मूव करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी होती है, तो वो हमारे को लेवल फाइंड करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमारा हाई पॉइंट है और जो भी हमारा लो पॉइंट है, हम उसमें क्या करेंगे, सिंपल सा सिंपल सा उसमें फिबोनाची लगा देंगे और जो हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स है उसको हम सिर्फ ऑन रखेंगे। जैसे कि 23 हमारे किसी काम का नहीं है, हम इसको ऑफ कर देंगे। 38 किसी काम का नहीं है, हम इसको ऑफ कर देंगे। 1.618 काम का है, 0.78 किसी काम का नहीं है, ऑफ कर देंगे। सारे लेवल्स अभी आपको लेफ्ट साइड दिख रहे होंगे, मैं इसको क्या करता हूँ यहाँ से राइट साइड कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आप एक चीज़ देखोगे कि जब कभी ये मार्केट इस गोल्डन जोन के अंदर एंटर करेगा ना, ये 0.5 से लेकर 0.6 के बीच में जब कभी मार्केट एंटर करेगा यहाँ से नीचे से ऊपर के जाने के बाद, तो यहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है। अभी इसका प्योर एग्जांपल मैं भी आप लोगों को लाइव चार्ट पे भी दिखाऊंगा, आज के ही बैंक निफ्टी का दिखाऊंगा, तभी जाकर आप लोगों को ये चीज़ की बेसिक से एडवांस तक अच्छे से क्लियरिटी मिलेगी। आई होप अभी आपको ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब देखो, अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो सबसे पहले आपको क्या ढूंढना है, इंपल्स लेग ढूंढना है। और इंपल्स लेग का मतलब होता है एक ऐसा लेवल जिसमें एक हाई पॉइंट हो और एक लो पॉइंट हो और उसके बाद उसका एक रिट्रेसमेंट हो। तो हम क्या करेंगे, चेक करेंगे। जैसे कि आप देखो ये एक इंपल्स है, ये हमारा क्या है, ये हमारा एक इम्पल्स है। ओके, इस इम्पल्स का हाई पॉइंट ये है, इस इम्पल्स का लो पॉइंट ये है। तो अब इस इम्पल्स का जो रिट्रेसमेंट होगा इसको हम बोलेंगे कि ये हमारा क्या है, रिट्रेसमेंट है, करेक्ट। अब यहाँ से मार्केट क्यों फॉल किया, क्योंकि यहाँ पे भी एक इंपॉर्टेंट लेवल होता है 0.88 का लेवल, जो कि यहाँ पे प्योर काम आएगा। उसको मैं किस तरीके से अभी जब मैं फिबोनाची लगाऊंगा तो आपको वहाँ पे वो चीज़ का क्लियरिटी मिल जाएगा। बट अभी आप यहाँ पे समझो कि एक इंपल्स का रिट्रेसमेंट जहाँ पे मार्केट टच कर रहा है वहाँ से रिवर्स करेगा, लेकिन यहाँ पे तो गोल्डन जोन था नहीं, तो गोल्डन जोन के देखते हैं कि यहाँ पे गोल्डन जोन है या नहीं है। उसका कंफर्मेशन लेने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा हाई पॉइंट है और जो हमारा लो पॉइंट है हम उसको मार्क करेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ये हमारा हाई पॉइंट है और ये हमारा लो पॉइंट है। एग्जैक्टली देखोगे तो मार्केट इस गोल्डन जोन को टच किया है और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल किया है, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि आपको क्या करना है, इसको सिंपल सा लॉजिक है, इसमें कोई आपको एक्स्ट्रा नहीं करना, बस सिंपल सा एक इंपल्स ढूंढना है, उसका रिट्रेसमेंट मार्केट 50 से लेकर 60 के बीच के जोन के अंदर एंटर करेगा और वहाँ से हमारे को एक रिवर्सल ट्रेड का प्लान करना है, बस ये, इसके अलावा आपने को कुछ करना ही नहीं है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे भी क्या हुआ, एक सिंपल सा मार्केट में इंपल्स आया, ठीक है, इसका एक रिट्रेसमेंट आया, रिट्रेसमेंट के बाद मार्केट में एक फिर फॉल आया, फिर इसका एक रिट्रेसमेंट आया। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये कंटिन्यूसली चल रहा है, ये खत्म नहीं होने वाला। यहाँ पे मार्केट में इंपल्स आएगा, रिट्रेसमेंट आएगा, इंपल्स आएगा, रिट्रेसमेंट आएगा, ये कंटिन्यूसली क्या होगा, चलता रहेगा, ठीक है। अब अगर आप इसका चेक करोगे कि क्या मार्केट यहाँ पे गोल्डन जोन से रिवर्स हुआ या नहीं हुआ, तो आपको पता चलेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा हाई पॉइंट है और जो हमारा लो पॉइंट है उसको हम कंसिडर करेंगे, ये ऑलमोस्ट 50% के लेवल को टच किया और उसके बाद फिर यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल किया है। आई होप अभी आपको ये चीज़ की अच्छे से क्लियर हो गई होगी। बाकी इसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ ताकि आपको ये सब चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाए, आपके दिमाग में कोई भी तरह का डाउट ना हो इस चीज़ को लेकर। बस आपको पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली कहाँ पर हमारे को ये लगाना है और कहाँ पे हमारे को ये नहीं लगाना है, कहाँ पे ये काम करेगा, कहाँ पे ये काम नहीं करेगा, ठीक है। अब फिब रिट्रेसमेंट मैं यहाँ से सेलेक्ट कर रहा हूँ, जो हमारा रेड कैंडल का लो पॉइंट है हम उसको कंसिडर करते हैं और जो हमारा हाई पॉइंट है हम उसको कंसिडर करते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने हाई किसको कंसिडर किया, ये वाले पॉइंट को मैंने हाई कंसिडर किया और ये हमारा क्या है, लो पॉइंट है। अब इस इंपल्स में मैंने रिट्रेसमेंट लगाया, मार्केट क्या हुआ, इस गोल्डन जोन के अंदर एंटर किया, फिर यहाँ से रिवर्स, फिर स्लोली स्लोली मार्केट साइडवेज हो गया और फिर यहाँ से मार्केट लगातार ऊपर जाना स्टार्ट किया, तो वो कंटिन्यूसली जाता ही रहा। तो इसको हम लोग बोलते हैं fibonacci retracement. और ये इसका कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है कि जब कभी भी मार्केट में कोई भी एक इंपल्स आता है तो उसके बाद जो उसका रिट्रेसमेंट होगा वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 50 से लेकर 61% के लेवल के बीच में होगा। इसके बाद वो वहाँ से रिवर्स करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी होती है। बस यही हमारा जो था ना फिबोनाची के हिसाब से जो हमारा सिंपल सा कॉन्सेप्ट था वो यही कॉन्सेप्ट था, ठीक है, गोल्डन जोन जिसको हम लोग बोलते हैं ना। आई होप अभी आपको ये चीज़ अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, बस थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि किस दिन हमें ट्रेड करना है, किस दिन हमें ट्रेड नहीं करना। अगर आप ये सब चीज़ नहीं करोगे तो फिर आप किसी को भी ट्रेड चले जाओगे, ठीक है।
Fibonacci retracement में बस जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल था 23, 38, 50, 61, 78, यही इंपॉर्टेंट लेवल्स था। अभी हम लोगों ने सिर्फ 0.5 से लेकर 0.618 के लेवल को देखा, जो कि एक गोल्डन जोन का काम करता है और हम किसी भी एक इंपल्स में फिबोनाची का रिट्रेसमेंट लगाकर चेक कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको वहाँ पे एग्जांपल्स देखना है तो आप कहीं पे भी आप लगा लो। अब जैसे देखो मार्केट में क्या है, ये एक पूरा का पूरा एक इंपल्स है, तो हम यहाँ पे इंपल्स इंपल्स में लगाकर देखेंगे कि कहाँ से हमारा गोल्डन जोन फुलफिल कर रहा है। अब जहाँ से मार्केट गोल्डन जोन फुलफिल कर रहा है वहाँ पे हम लगा देंगे। अब जैसे देखो मैंने अभी आपके सामने लगाया, कैसे लगाया, ये हमारा एक लो पॉइंट था और ये हमारा क्या था, एक हाई पॉइंट था। तो लो एंड हाई को हमने समझा और उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे फिबोनाची लगाया, उसके हिसाब से मार्केट रिट्रेसमेंट हुआ और 50 के ज्वाइन किया, 50 और 60 के बीच का जो जोन था उसके अंदर मार्केट एंटर किया और यहाँ से फिर मार्केट रिवर्स किया। तो बस यही हमारा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि मार्केट जब कभी गोल्डन जोन के अंदर एंटर करेगा तो वहाँ से मार्केट रिवर्स करेगा, इसकी हायर प्रोबेबिलिटी है। अगर आप इसको कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करोगे तब जाकर आपको कुछ ना कुछ यहाँ पे रिजल्ट मिलेगा। अगर आप इसको कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो नहीं करते हो तो फिर आपको रिजल्ट कभी भी नहीं मिलेगा। ऐसा ना हो कि आपने 4 दिन यूज़ किया और उसके बाद आपने इसको बंद कर दिया, फिर आपने तो फिर कोई मतलब ही नहीं बनता ना। आपको अगर किसी स्ट्रेटेजी का एक्यूरेसी पता करना तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कंटिन्यूसली उस पर ट्रेड करना पड़ेगा मिनिमम 1 महीना, फिर जाकर आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली इसकी क्या एक्यूरेसी है। ठीक है, आई होप अभी आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। एक बार आप लोग कंफर्म करो, सब लोगों को अच्छे से क्लियर हुई, येस और नो?
सर सर कंफर्म तो ही एक बार दोबारा सर चार्ट करके दिखाना।
क्या चीज़ फिर से बोलिए एक बार।
एक बार मैं कहा फिर सर निफ्टी के चार्ट पे भी लगा के दिखाना।
निफ्टी के चार्ट पे भी दिखा देता हूँ। ओके, अब देखो ये चीज़ें जो है ना आप निफ्टी के चार्ट पे भी लगा सकते हो, आप बैंक निफ्टी के चार्ट पे भी लगा सकते हो, आप सेंसेक्स के भी चार्ट पे लगा सकते हो। It's totally depend on you कि आप कहाँ पे ट्रेड करते हो और आपको किस तरीके से कहाँ पे ट्रेड करना है। अब देखो मैं आपको निफ्टी 50 के इंडेक्स पे भी आपको ये सारी चीज़ें सेम दिखा देता हूँ। बस हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपल सा है कि हाई एंड लो को कंसिडर करना है। उस हाई एंड लो में हमारे को क्या करना है, fibonacci retracement का टूल लगाना है और उसके हिसाब से फिर वहाँ पे हमारे को क्या करना है, गोल्डन जोन मार्क करना है और उसके हिसाब से फिर हमारे को ट्रेड में एंट्री करना है। ठीक है, अभी देखो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अब, अब इसको थोड़ा सा आप ध्यान से देखना। ये 3 मिनट का टाइम फ्रेम है, इसको मैं 5 मिनट का टाइम फ्रेम पे चेंज करता हूँ। अब यहाँ पे हमारे को क्या करना है, प्रॉपर तरीके से फिबोनाची लगा लगा कर चेक करना है कि एग्जैक्टली कहाँ पे हमारा गोल्डन जोन फुलफिल हो रहा है। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पे लगाया हूँ फिबोनाची तो आप देखोगे कि 50 से लेकर 60% का लेवल ये वाला, लेकिन इसके बाद यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया और यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ, फिर यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ गया, बट कोई बात नहीं, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ। ठीक है, और हम इसका दूसरा एग्जाम्पल्स देखते हैं जहाँ पे हमें सारी चीज़ें अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाए।
ठीक है, अब ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है ना, अब आप यहाँ पे देखो मैंने आपके सामने यहाँ पे क्या किया, फिबोनाची लगाया। फिबोनाची किसमें लगाया, ये हमारे थे क्या, देखो यहाँ से ये हमारा एक इम्पल्स, ये इसका मार्केट में रिट्रेसमेंट। अब हो सकता है कि ये गोल्डन जोन से ऊपर गया हो या डायरेक्टली गोल्डन जोन से रिट्रेस हुआ, उसको पता करने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमारा इम्पल्स है उसके हाई और जो उसका लो पॉइंट है वहाँ पे आप फिबोनाची लगा दो। अब देखो तो यहाँ से मार्केट एक ग्रीन कलर का ऊपर की तरफ क्लोजिंग दिया, उसके बाद फिर यहाँ पे मार्केट रेड कलर का क्लोजिंग दिया और यहाँ से मार्केट कंटिन्यूसली लगातार नीचे की तरफ फॉल करने लगा। ठीक है, तो आप देखोगे तो आई होप अभी आप लोगों को ये सब चीज़ अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अभी निफ्टी का चार्ट है, निफ्टी के चार्ट पे ही मैं आपको यहाँ पे लगा के दिखाता हूँ। ठीक है, अब ये हमारा क्या है, इम्पल्स है और ये हमारा रिट्रेसमेंट है। ठीक है, मार्केट 50% के लेवल को टच नहीं किया, तो इसके बाद जो इम्पल्स है आप वहाँ पे लगा कर देखो तो वो क्या करेंगे, वहाँ पे देखो अभी मैंने आपके सामने यहाँ पे लगाया, ये हमारा क्या है, इम्पल्स रिट्रेसमेंट। मार्केट 50% के लेवल को, 60% के लेवल को यहाँ पे टच किया और टच करने के बाद फिर यहाँ से मार्केट ऊपर की तरफ रिवर्स हो गया। तो मार्केट में हम लोगों को समझ में आ गया होगा अभी तक कि जो गोल्डन जोन है वो किस तरीके से मार्केट में वर्क कर रहा है। ठीक है, और ये गोल्डन जोन ही ऐसी चीज़ है जो यहाँ पे थोड़ा सा ठीक ठाक काम करती है, जिससे क्लाइंट अगर कंटिन्यूसली अगर आप इसको फॉलो करोगे तो आपको थोड़ा सा कुछ ना कुछ at the end of the month profit होगा। अगर आपको सारी चीज़ें पहले से पता है कि हमारे को रिस्क मैनेज करके चलना है, ज़्यादा बड़ा लॉसेज नहीं करना, तब अब आप सोचोगे कि एक ही दिन में सब कुछ हो जाए तो वो चीज़ें पॉसिबल नहीं है। अब देखो मार्केट में ये एक इम्पल्स आया, इसका एक रिट्रेसमेंट आया, ठीक है, और यहाँ से मार्केट फॉल किया। तो हम पहले चेक करेंगे कि क्या मार्केट जो है ना गोल्डन जोन के अंदर एंटर करने के बाद रिवर्स हुआ है या कैसे रिवर्स हुआ है, स्टॉप लॉस हिट किया, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे देखेंगे। तो हमें क्या है, ये हमारा इम्पल्स था, मैं यहाँ पे लगा देता हूँ फिबोनाची। अब देखो मार्केट 0.5 से लेकर 0.61 के लेवल को टच किया और यहाँ से शार्प फॉल नीचे की तरफ आया। एग्जैक्टली इसी लॉजिक का हम लोगों ने क्या किया था, ठीक है, अभी आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। अगर इससे रिलेटेड आप लोगों के कोई भी डाउट है तो उसको आप लोग प्लीज़ क्लियर कर लो। ये निफ्टी के चार्ट पे भी चलेगा, बैंक निफ्टी के चार्ट पे भी चलेगा, हर जगह चलेगा। आप इसको किसी भी टाइम फ्रेम पे कहीं पे भी लगा सकते हो।
सर
सर वो तो वो तो है ना, तो, तो अभी जो मार्केट ऊपर जाएगा तो हम कैसे जानेंगे वो हम्म, क्या होगा ना, जो जीरो का लेवल है और एक का लेवल है, वो के वो के ऊपर रखेंगे या नीचे रखेंगे?
जो हमारा इम्पल्स है, जो भी हमारा इम्पल्स है हाई एंड लो है, तो जो हमारा लो पॉइंट है उसको हम लोग रखेंगे। देखो आपके सामने मैं आपको फिबोनाची लगा के दिखाया ना कि अगर ये हमारा एक इम्पल्स है तो इसका ये लो पॉइंट है, इसका ये हाई पॉइंट है। तो अभी हम बुलिश मार्केट में लगा रहे हैं तो फिब रिट्रेसमेंट को हम नीचे से ऊपर लगाएंगे क्योंकि हम बुलिश मार्केट में लगा रहे हैं, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ फिबोनाची लगाएं, ठीक है। मार्केट अभी फिबोनाची गोल्डन जोन तक टच नहीं किया, यहाँ पे मार्केट गोल्डन जोन को टच किया, फिर यहाँ पे थोड़ा देर साइडवेज बना के डबल टॉप बनाकर फिर यहाँ से मार्केट फॉल कर गया। तो ये जो हमारा गोल्डन जोन है, अब मान लो अगर मैं नीचे से ऊपर की तरफ लगाया तो यहाँ पे हमारा गोल्डन जोन उतना परफेक्टली वर्क नहीं किया, लेकिन यही अगर हम इस हाई को और इस बॉटम को लगाएंगे तो यहाँ से हमारे को एक नीचे का ट्रेड परफेक्ट बना है। तो आप देखोगे तो यहाँ पे आपको ये चीज़ें समझ में आएगी।
देखो ये टॉप से क्या किया मैंने बॉटम तक लगाया, क्यों? अभी अब यहाँ पे तो वन का लेवल है और जो हमने नीचे रखा है ये जीरो का लेवल है, तो ये हमारा वन होगा, ये हमारा जीरो होगा। दिस इज आवर इम्पल्स। इसका रिट्रेसमेंट फिफ्टी से लेकर सिक्सटी बीच में जोन के अंदर एंटर किया और यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ फॉल किया, ठीक है। क्लियर हुआ क्या अभी आपको? किनका क्वेश्चन था ये, ये उनको समझ में आया? ठीक है, अभी बताओ क्लियर हुआ या नहीं हुआ?
सर इसका बेटर टाइम कौन सा होता है जिसमें रिजल्ट अच्छे आए?
हाँ, अगर आप इसकी बेटर रिजल्ट की बात करोगे तो अगर आप, हम्म, मैं बताता हूँ कि टाइम फ्रेम ये जो है ना, अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो तो इसको आप बेसिकली सिर्फ और सिर्फ फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे यूज़ करो इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, ठीक है। बाकी अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हो, पोजिशनल ट्रेड करते हो, तो फिर वहाँ पे आप वीकली और डेली टाइम फ्रेम पे उसको फॉलो करो। बाकी ये वीकली डेली सब जगह पे काम करेगा सेम टाइम फ्रेम पे। ऐसा नहीं है कि अब हम फिफ्टीन मिनट पे यूज़ कर रहे हैं तो अलग रिजल्ट आएगा और डेली पे यूज़ कर रहे हैं तो अलग रिजल्ट होगा, ठीक है।
सर सर तो थ्री मिनट का और वन मिनट का लगता है उसमें नहीं काम करेगा?
थ्री मिनट पे भी करेगा, फाइव मिनट पे भी करेगा, फिफ्टीन मिनट पे भी करेगा, वन मिनट में भी बहुत सा, अब वन मिनट में जो वही करते हैं जिनको स्कैल्पिंग करनी होती है, ठीक है, तो वन मिनट पे भी ये काम करेगा, बट वहाँ पे बहुत ज़्यादा हाई मोमेंटम होगा तो आप उस मूव को कैच नहीं कर पाओगे। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करो तीन मिनट, फाइव मिनट, फिफ्टीन मिनट पे ही यूज़ करो अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हो तो। और अगर आप मान लो पोजिशनल ट्रेडर हो तो फिर आप वहाँ पे वीकली डेली पे उसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है।
और सर होल्डिंग शेयर के लिए?
सॉरी,
होल्डिंग शेयर के लिए होल्डिंग।
हाँ, अगर आप उसको फिर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हो तो हर जो भी मार्केट में डीप आया, मतलब मान लो एक इंपल्स या रिट्रेसमेंट आया, तो जहाँ पे भी वो गोल्डन जोन के अंदर एंटर करा वहाँ पे बाई करके फिर उसको छोड़ दो, कंटिन्यूसली जाने दो ऊपर, क्योंकि वहाँ पे तो अपने पोजीशन को आप होल्ड करोगे ना काफ़ी टाइम, साल दो साल तीन साल तक के लिए। तो वहाँ पे बस आपको देखना गोल्डन जोन के अंदर जब कभी मिल जाए, बस वो परफेक्ट जगह होता बाई करने का, बाई करके छोड़ दो, ठीक है। हम्म, इसके अलावा और कोई डाउट?
सर वही बात सर, हमको बाय करने के लिए और बुलिश है कि बेरिश है उस टाइम में वो ऊपर का वन लेवल और जीरो लेवल, वही बात थोड़ा सा और एक बार समझा दीजिए।
हाँ, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, चैट बॉक्स में भी कुछ क्वेश्चन है उसको भी हम लोग क्लियर करते हैं तो भी हमारा समझ में आएगा। सर जीरो पॉइंट फाइव में ऐसा क्या होना चाहिए कि वहाँ ले सके, कौन सा कैंडल होना चाहिए, या फिर जीरो पॉइंट फाइव पे आए तो एंट्री लेना। देखो आप स्टार्टिंग में एज अ बिगिनर जब वहाँ पे आपको कोई बुलिश कैंडल दिखे तभी एंट्री करो, लेकिन अगर आपको पता चल गया कि golden zone as a reversal area होता है, वहाँ से मार्केट रिवर्स करता है, तो उस कंडीशन में फिर आप डायरेक्टली एंट्री कर सकते हो, डायरेक्टली जब कभी मार्केट गोल्डन जोन के अंदर एंटर करे तब, ठीक है। सर अगर जीरो पॉइंट फाइव आने तक वेट किया और मार्केट जीरो पॉइंट थ्री से मार्केट ऊपर गया तो उस टाइम क्या कैसे करें, क्या हमें जीरो पॉइंट फाइव तक ही वेट करना है? यस, उस कंडीशन में आपको जीरो पॉइंट फाइव तक वेट करना है। अगर मार्केट जीरो पॉइंट फाइव तक नहीं आ रहा तो उसमें फिर ट्रेड में एंट्री नहीं करना है। अगर वो जीरो पॉइंट थ्री एट से जा रहा ऊपर तो जाने दो, हमारे को वहाँ पे ट्रेड में एंट्री नहीं करना है, ठीक है। मजरेट ऊपर जाएगा कैसे जाने, एक लेवल ऊपरे रखे कि वो लेवल, ये तो मुझे लैंग्वेज ही समझ नहीं आ रहा।
सर वीडियो रिकॉर्डिंग अपलोड करना है, हाँ यूट्यूब पे मैं डाल दूंगा उसको बाद में, बट अभी जिनका क्वेश्चन था ना 1 और 2 का, वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ। देखो जो भी हमने इम्पल्स के हाई एंड लो को चूज़ किया, तो आप हमेशा याद रखना, अगर आप बुलिश मार्केट में लगा रहे हो या बेयरिश मार्केट में लगा रहे हो, तो जो उसका ऊपर से नीचे की तरफ लगाओगे, जहाँ से आप स्टार्ट करोगे वो आपका 1 पॉइंट होगा, और जहाँ आप उसको एंड कर रहे हो वो आपका 0 पॉइंट होगा। अब बस fibonacci retracement का टूल ले लो, अगर नीचे से ऊपर की तरफ लगा रहे हो तो आपको मिलेगा जहाँ से आपने स्टार्ट किया वो आपका 1 पॉइंट था, जहाँ एंड हो रहा है वो आपका 0 पॉइंट है। अगर मैं इसको क्या करूँगा, ऊपर से नीचे की तरफ भी लगाऊंगा तो ऊपर हमारा क्या होगा, 1 पॉइंट होगा और नीचे 0 पॉइंट होगा। अब देखो ये 1 पॉइंट दिख रहा है, नीचे 0 पॉइंट दिख रहा है, तो ये आप पे डिपेंड करता है, आप इसको बस बुलिश मार्केट में लगाना, बेयरिश मार्केट में लगाना, उसके हिसाब से देखकर इसको आप वहाँ पे सेट कर सकते हो। ठीक है, अभी क्लियर है सब लोगों को? सब लोगों को क्लियर है Fibonacci retracement क्या होता है, किस तरीके से यूज़ करते हैं? कि नहीं कोई भी डाउट Fibonacci retracement से रिलेटेड? ठीक है, तो अभी देखो Fibonacci retracement मैंने आप लोगों को बस गोल्डन जोन के बारे में बताया, इसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स होते हैं। एक मिनट, हम्म, बोलिए, डाउट क्या है बोलिए, किन का डाउट था प्लीज़ बोलिए अभी जल्दी से, किसी का कोई भी डाउट नहीं है?
डाउट है सर।
यस और नो
सर डाउट है सर।
बोलिए ना फिर।
सर आप जहाँ पे अभी चार्ट दिए ना तो
ये रहा,
सर आप यहाँ पे तो लगा सकते हैं, मतलब सेंटर पे लेवल आया तो यहाँ पे लगा,
कहाँ पे?
यहाँ पे आप सेंटर में जहाँ पे बारह बजे के आसपास।
12:25, तो किस में लगाना है?
यहाँ पे अगर नहीं, यहाँ पे अगर आप लगाते ही ये इम्पल्स रिटर्न तो कैसे लगाते?
मेरे को तो बस ये इम्पल्स देखना है ना, इस इम्पल्स का ये रिट्रेसमेंट होती है, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ आया। अब मुझे ये चेक करना है कि ये कहाँ तक नीचे आ सकता है, तो उसके लिए मैं यहाँ बॉटम से टॉप पे लगाऊंगा। अब मैं क्या करता हूँ, इस बॉटम से इस टॉप में लगाऊंगा और देखूंगा गोल्डन जोन कहाँ पे आ रहा है, जहाँ पे आएगा वहाँ पे एज अ रिवर्सल ट्रेड होगा। जैसे कि मार्केट यहाँ पे गोल्डन जोन के अंदर एंटर किया तो यहाँ पे बाई करता मैं, यहाँ से थोड़ा ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर थोड़ा ऊपर गया फिर यहाँ से मार्केट नीचे आ गया। तो अगर यहाँ कहीं पे मैंने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया तो ठीक है, और नहीं तो यहाँ पे फिर मेरा स्टॉप लॉस हिट होता। बट ये है कि मार्केट जब कभी भी इस जोन के अंदर एंटर करेगा तो यहाँ से रिवर्स करेगा। ठीक है, इम्पल्स आपको चूज़ करना है, इम्पल्स के हिसाब से आपको रिट्रेसमेंट देख लेना है कि वो कितना हो सकता है, बस यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है।
ठीक है सर, क्लियर सर।
ठीक है, ओके। बुलिश मार्केट में नीचे से ऊपर और बेयरिश मार्केट में ऊपर से नीचे लगाना है ना? यस बिल्कुल करेक्ट बोला आपने रोहित। ठीक है, तो I hope अभी आप लोगों को ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अभी देखो, अभी हम लोगों ने फिबोनाची का सिर्फ एक ही लेवल सीखा है, इसमें क्या था हमारा 0.5 से लेकर 0.618 का लेवल।
कल के लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा 0.88 का लेवल, जो कि वो भी एक इस तरीके से स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करता है, और वो किस तरीके से करता है वो मैं आप लोगों को कल के लेक्चर में एक्सप्लेन करूंगा। फिर हमारा 1.618 का लेवल होता है, कल ही मैं ट्राई करूंगा इस लेवल को भी क्लियर करने की, ठीक है। I hope अभी आप लोगों को सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो आज के सेशन को हम लोग यहीं पे कंप्लीट करते हैं, फिर हम लोग कल से जो 88 का लेवल है उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। इनका क्या डाउट है सर? कभी कभी मार्केट 0.5 पे कॉन्सोलेट करता है और बाद में ऊपर जाता है, तो कभी स्टॉप लॉस खाता है। हाँ, देखो स्टॉप लॉस वो आपको खाएगा तो वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस हिट करवाना है, बट कोशिश करो कि स्टॉप लॉस लगा के रखो। अगर स्टॉप लॉस नहीं लगाए हो, अगर डायरेक्टली कभी नीचे की तरफ फॉल कर गया तो लॉसेस बहुत बड़े बड़े हो जाएंगे। इससे बेटर है कि आप गोल्डन जोन में एंट्री करो और स्टॉप लॉस लगा के छोड़ दो, या तो एट द एंड में आपका स्टॉप लॉस हिट होगा और या नहीं तो फिर वो आपका टारगेट हिट करेगा। इसके अलावा तीसरा कोई भी चीज़ें मार्केट में नहीं होगी। स्टॉप लॉस लगाओ, टारगेट लगाओ और उसको आंख बंद करके फॉलो करो, ठीक है। क्लियर है सब लोगों को?
सर एक डाउट है।
हम्म, बोलिए।
सर कंपनी वाले लेवल में होल्डिंग शेयर नहीं आती है क्या?
सॉरी, गोल्डन जोन की
इन्वेस्ट करने के लिए होल्डिंग शेयर आता नहीं है क्या?
आपकी आवाज़ समझ में नहीं आ रही, आप चैट बॉक्स में लिखो आपके क्या डाउट्स हैं,
हेलो।
बोलिए।
सर कह रहे हैं होल्डिंग शेयर नहीं इन्वेस्ट करते हैं क्या आप?